इसमें एंडिये साड़े तीन सो चीटेज विजे हासिल की है मानि प्रहाम अंति पिश्मिर इंगता हूँ बार्तिय जनता पार्टी के यशस्वी, परीश्रवी, अध्यक्ष, भाई अमित साहजी, भार्तिय जनता पार्टी के सभी वरिष्ट साथी, और प्यारे भाई यार बहनों आज स्वयम मेग राजा भी इस विजयोत्सों में सरीख होने के लिए हमारे बीच है 2019 लोगसर्वा का जनादेश हम सब देश माच्वा के पास नए भारत के लिए जनादेश लेने के लिए गए थे आज हम देख रहे हैं देश की कोटी कोटी नागरिकों ने इस फकीर की जोली को भर दिया मैं भारत के एक सो त्रीज करोर नागरिकों का सर जुका करके नमन करता हूँ लोगतांत्रिक विश्व में दोहजार उननीस का यह जो मतदान का सिरफ आखड़ा है यह अपने आप में लोगतांत्रिक विश्व के इतिहास की सबसे बड़ी घटना है पूरे विश्व की यह सबसे बड़ी घटना है बेश आजाद हुआ इतने लोगसभा के चुनाव हुए लेकिन आजादी के बाद इतने चुनाव होने के बाद सबसे अधीक मतदान इस चुनाव में हुआ है और वो भी 40-42 दिगरी गर्मी के बीच में है ये अपने आप में भारत के मतदाताओं की जागरुपता लोग तंत्र के प्रती भारत की प्रतिबद्धता पूरे विश्व को इस बात को रजिस्टर करना होगा पूरे विश्व को भारत की लोग कांत्रिक शक्ति को पहचान ना होगा इस अवसर पर मैं इस लोग तंत्र के उत्सों में लोग तंत्र के खाति जिन जिन लोगों ने बलिदान दिया है जो लोग गायल हुए है उनके परिवार जनों के प्रती मेरी संबेजना प्रगट करता हूँ और लोग तंत्र के इतिहास में लोग तंत्र के लिए मरना ये मिशाल आने वाली पीजियों को प्रेरा देती रहेगी मैं चुनाव आयोग को सुरक्षा बलो को इस लोग तंत्र की उत्सव की व्यवस्ता को समानने वाले हर किसी को उत्तम तरीके से लोग तंत्र में विश्वाद बढाने वाली ब्रवस्ता देने के लिए बहुती उत्तम तरीके से चुनाओ प्रक्रियाओं को संपन्न कराने के लिए रगाई पुरवस्त बहुत बहुत बढाई देता हूँ साथियों जब महाभारत का युद्ध समाप्त हुआ तब स्रीकर्ष्ण से पूछा गया कि आप किसके पक्ष्मे थे मैं समझता हूँ उस समय महाभारत के काल में भगवान स्रीकर्ष्ण ने जो जवाब दिया था वो आज 21 सदी में 2019 के चुनाओं में हिंदुस्तान के 130 करोड नागरिकों ने जनता जनारदन ने स्रीकर्ष्ण के रुप में जवाब दिया है आज स्रीकर्ष्ण ने जवाब दिया था कि मैं किसी के पक्ष्मे नहीं था मैं तो सरफ हस्तिनापूर के लिए हस्तिनापूर के पक्ष्मे खड़ा था आज 130 करोड नागरिक स्रीकर्ष्ण के रुप में भारत के लिए खड़े थे भारत के लिए बत्तान किया था आरिसलिए देश के सामान्य नागरिक के भावना भारत के उजवल भविश्की गारंटी है इस चुनाव मैं पहले दिन से कह रहा था ये चुनाव कोई दल नहीं लड़ रहा है कोई उमीदवार नहीं लड़ रहा है कोई नेता नहीं लड़ रहा है ये चुनाव बेश की जनता लड़ रही है जिनके आग कान बन थे उनके लिए मेरी बात समझना मुश्किल था लेकिन आज मेरी वो भावना को जनता जनार्दन ने प्रगट कर दिया है और इसलिए अगर कोई विजय हुआ है तो हिंदुस्तान विजय हुआ है अगर कोई विजय हुआ है तो लोगतंत्र विजय हुआ है अगर कोई विजय हुआ है तो जनता जनार्दन विजय हुई है और इसलिए हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कायर करता हम सभी एंडिये के साथ ही नम्रता पुर्वक इस वीजय को जन्ता जनार्धन के चर्णों में समर्पित करते हैं इस लोग सब आके चुनाओं में जो विजय हुए हैं उन सभी विजयताओं को मेर्ड़य पुर्वत बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और सभी विजय किसी भी दल से जित करके आये हो किसी भी पार्स्व भूमी से आये हो लेकिन देश के उजवल भविश्य के लिए प्रतिबत्ता के साथ कंदे से कंदा मिला करकर के भारत के उजवल भविश्य के लिए विजयी सभी जन सभी प्रतिनी थी आने वाले दिनों में देश की सेवा करेंगे इस विश्मास के साथ मैं उन सब को शुब कामनाई देता हूँ चार राज्यों में भी चुनाओ थे औरिशा, आंद्र, सिक्किम, अरुणाचल उन विधान सभाओं में जो प्रतिनी थी चुन करके आए हैं उन उन राज्यों की जनता ने जिन सरकारों को चुना है उनको भी मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ और मैं उनसे भी सरकारों को विश्वाद जलाता हूँ कि भारती जनता पार्टी भारत के समिधान को समर्पीत है भारत के समिधान प्रति समर्पीत है और खैडरलिजम को समर्पीत है और इसलिए इन चीजों को विजए प्राप्त करने वाले लोगों को मैं विस्वाद दिलाता हूँ कि केंद्र सरकार उन राज्चों की विकास यात्रा में पूरी तरह कंदे से कंदा मिला करके उनके साथ चलेगी जैसा हमारे तिक जी ने कहा कि भारतिय जनता पार्टी की करोडों कार करता उनके परिश्रम उनका पुर्शाथ इतना गर्व होता है कि जिस दल में हम है उस दल में ऐसे दिल्दार लोग है कोटी कोटी कार करता सिरफ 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 एकी भाव भारत माता की जैड़ और कुछ नहीं वे कार करता वे भारतिय जनता पार्टी परिवार का प्रतेख साथी कोटी कोटी अभिनंदन का अधिकारी है जिसने निस्वार का भाव से लोगतंत्र का जंडा उचा रखते हुए देश के सामाने मानवी की आचा आकांचाओं की पुर्ती के लिए जी जान से लोकतंत्रिक तरीके से इस पूरे लोकसाई के उत्सव में सरीख हो करके उसकी आन बान शान बढ़ाने में यश्रस्वी भूमी का निभाई है भारती ये जंडा पार्टी की विशेष्टा है और विशेष्टा ये है कि हम कभी दो भी हो गए हम कभी दो भी हो गए लेकिन हम कभी अपने मार्गर से बिच्चिनित नहीं हुए आदर्शों को ओजल नहीं होने दिया न रुके न ठके न चुके कभी हम दो हो गए तो भी और आज दोबारा आ गए जो से दोबारा आने तक इस यात्रा में अनेक उतार चड़ाव आये है जो थे तब भी निरास नहीं हुए दोबारा आये तो भी ना हमारी नम्रता छोड़ेंगे ना हमारा विवेक छोड़ेंगे ना हमारे आदर्शों को छोड़ेंगे ना हमारे समस्कार को छोड़ेंगे यान ड इस है समस्कें अनल थे तो प्राजब अपनापी और चड़े जट्थी ना हमारे समस्केंस झाहनना गये तक इसक्रथशब़े ग्रश। औरे समस्केंस आपिक को छोड़ेंगे यान मारे शिर्थorte में थे बामेंस साथ्यों, अभी हमारे अद्दक जी चुनाव नतीजों की कुछ हाइलाइट बता रहे थे मैं स्वयम, आज काफी व्रस्त था, उसके काराण चुनाव नतीजों पर मेरा ध्यान नहीं था और इसलिए मुझे पूरी जानकारी भी नहीं है, कि कहां क्या हुआ, कैसे हुआ लेकिन अद्दक जी ने जो विस्तार के बताया, मैं आज रात के बाद समय निकाल करके देखूंगा, काज दिन पर क्या क्या हुआ है लेकिन जो अद्दक जी ने बताया, ये अपने आप में हिंदुस्तान के पोलिटिकल पंडितों को उनकी सारी बिश्वी सदी की सोच को छोड़ना पड़ेगा एकिसी सदी है, ये नया भारत है ये चुनाव का विजय, कोई कहता है मोदी, मोदी, मोदी ये मोदी का विजय नहीं है ये देश में इमानदारी के लिए तड़कते हुए नागरी की आशा अकांशाओं का विजय है 21 सदी के सपनों को लेकर के चल पड़े, नौजवान का विजय है ये विजय, आत्मसम्मान, आत्मगवरों के साथ एक सौचालई के लिए तरपती हुई, उस मा का विजय है ये विजय, उस बिमार वेक्षी का है जो चार-चार-पांच-पांच साल से पैसो के अभाव में उपचार नहीं करवा पा रहा था जिसका आज उपचार हो पाया, उसके आशिरवाद की विजय है ये विजय, देश के उनकी सानों की है कि जो पसीना भाव करके रास्त के पेट भरने के लिए अपने पेट को भी परिशान करते रहता है और खुद जहमबत उठाता रहता है, ये उसकी विजय है ये उन 40 करोड असंगडित बंतुरों की विजय है जिनको पहली बार लेट के लोगों ने विचार बहुत रखे होंगे लेकिन इस देश में कैसी सरकार, जिसपन लेट का लेबल तो नहीं है लेकिन 40 करोड लोगों के लिए, असंगडित कामदारों के लिए पेंशन योजना लागो करके उनको सम्मान जीवन देने का काम की आए ये उनका विजय है, उन बेघर जिनकी गुजारते गुजारते आज पक के घर में रहने गए है उनका विजय है और जिनका 2022 तक पक का घर बनना स्ताय है, उनका विजय है ये विजय है, उन मत्यमबर के परिवार का है, कि जो कानून नियमों का पानन करता रहा जो देश की भराई के लिए टैक्स देता रहा लेकिन न उसे कभी सम्मान मिला, और नहीं कभी उसको भरोसा हुआ कि जो टैक्स देता है, वो सचमुझ में देश के काम आता है क्या पात सान्दा उसने अनुभव किया, कि जो दे रहा है, वो सही जगा पे जा रहा है सही काम हा रहा है, उस मद्यमबर के मन को जो संतोस हुआ है, वो संतोस इस जुनाव नतीजों में नजर आ रहा है इमान दारी को जो टाकत मिली है, उस टाकत को इस जुनावने एक नई स्विक्रूति दी है और इस प्रकार से जो बडलाव आया है उस बडलाव ने ये परिवर्तन लाया है भाई यो बेनों हमारे देश में ये चुना वैसा हुआ वरना आपने देखा होगा तीस साल तक लगातार देश में विशेश रुख से वैसे ये ड्रामे बाजी तो लंबे समय से चल देखी एक ऐसा प्रिंट आउट एक ऐसा प्रिंट आउट एक ऐसा टैग फैशन हो गई थी कुछ भी करो उसको लगा लो आपके गंगास दान करने जना पुन्डे मिल जाता था उस टैग का नाम था और पुरी तरह नकली उस टैग का नाम था सेक्लिरिजम और नारे लगते दे सेक्लर एक हो जाओ सेक्लर एक हो जाओ आपने देखा होगा 2014 से 2019 आते आते हैं उस भूरी जमात ने बोलना ही बन कर दिया इस चुनाओं में एक भी राजनितिक दल सेक्लर एजम का इन नकाब पहन करके देश को गुम्रा करने की हिम्मत नहीं कर पाया है ये बेनकाब हो गए है दूसरा हिंदुस्तान में कोई चुनाओं ऐसा नहीं गया जिसके केंद्र बिंदु में महंगाई न रही हो ये चुनाओं ऐसा है जहां महंगाई एक भी विरोधी दलने आरोप नहीं लगाया ये चुनाओं ऐसा है कि जिसमें हिंदुस्तान के पिछले कोई भी चुनाओं उठा लिए सब चुनाओं प्रस्टाचार के मुद्दे से रंगे से रंगे गए थे प्रस्टाचार के मुद्दों पर चुनाओं लड़े गए थे प्रक्ताचार के मुद्दे पर जवाब देने पड़े थे ये पहला चुनाव था जिसमें इस देश का कोई राज़ितिक दल पांच साल के शासन पर प्रक्ताचार का एक आरोप नहीं लगा पाया चुनाव का एक मुद्दा नहीं भारत के लोक्ताचार में ये तील चीज़े कॉंस्टन रही है इस चुनाव में मिसिंग थी और इसलिए पॉलिटिकल पंडितों को समझ नहीं आ रहा था किस तराज़ित से चीज़ों को तोला जाए भायो बैणो इस चुनाव ने 21 सदी के मजबूत नीव हमारे सामाजिक सारवजनिक राज़ितिक जीवन के लिए निर्मित की है और मैं चाहूंगा कि जो देश का उजवल भविश्य चाहते है सरकार कौन बने किसकी बने कौन आए कौन जाए वो तो जनता करता है करती रहेगी लेकिन भारत के उजवल भविश्य के लिए देश की एक्ता और अखंडिता के लिए अब भारत ने भारत की जनता ने इस चुनाओं में एक नया नेरेटिव देश के सामने रख दिया है सारे समाज सास्त्रियों को अपनी पुरानी सोच पर पुनर विचार करने के लिए देश के गरीब से गरीब व्यक्ति ने मजबूर कर दिया है और वो क्या है अब इस देश में सिरफ दो जाती बचेगी दो जाती ही रहने वाली है और देश इन दो जाती पर ही केंद्रित होने वाला है यह जाती के नाम पर खेल खेने वालों लोगों को यह बहुत बड़ा प्रहार इस चुनाओं में हुआ है और दो जाती है कौन सी अब 21 सदी में भारत में एक जाती है गरीब भारत की एक जाती है गरीब और दूसरी जाती है देश को गरीबी से मुक्त कराने के लिए कुछने कुछ अपना योगदान देने वालों की है एक वो है जो गरीबी से बाहर आना चाहते हैं दूसरे वो है जो देश को गरीबी से मुक्त कराना चाहते हैं ये दो ही जाती है और इसलिए हमें 21 सदी में इन दोनों को ससक्त करना है जो गरीबी से बाहर जिसको लाना है उसको भी ससक्त करना है और गरीबी से भार लाने में जो बढ़चर करके मदद कर रहा है उसको भी ताकतवर बनाना है ये दो शक्तियां इस देश पर गरीबी के कलंग को मिटा सकती है इस सपने को ले करके हमें चलना है दोस्तों ये चुनाव इसलिए महत्वपून है कि इसी कालखंड में ये 2019 से 2024 ये पांच साल का कारकाव और इतना प्रचंड जनमत प्रचंड मेंडेट बहुत बड़ी घटना है विश्व को अचम्मित करने वाली घटना है पल भर याद कीजिए यही समय है जब मात्मा गांदी के 150 वर्थ देश मनाएगा यही समय है जब 2022 में भारत की आजादी के 75 साल मनाएगा गांदी एक सो पजास और भारत पचातर यह हमारे लिए इन पात साल को उननीस सो बैालिस से उननीस सो सैतालिस के साथ हम प्रतिपल जोड करके देखें उननीस सो बैालिस से उननीस सु सैतालिस देश का हर व्यक्ति जो भी करता था आजादी के लिए करता था स्कूल छोड़ देता था आजादी के लिए जेल जाता था आजादी के लिए खादी पहनता था आजादी के लिए जारू लगाता था आजादी के लिए बच्चों की पढ़ाई करवाता था आजादी के लिए स्वदेशी का पारण करता आजादी के लिए 42 से 43 तक 45 एक जनांदोलन ने देश को आजादी प्राणे में बहुत बड़ी मदद दिए ये 1924 2019 से 2024 ये कांखन देश की आजादी के सिपाईयों का स्मरण करने का है और देश मासी भी ताय करें कि इन 5 साल का हम 130 करोड लोग उस समय तो जनसंख्या भी इतनी नहीं थी और बड़ी बड़ी सल्तनत को पराच कर दिया था आज आज हम 130 करोड लोग है अगर हम संकल्प कर ले कि देश को सभी मुसीबतों से मुक्त करना है देश को एक सम्रुद राष्ट की तरफ ले जाना है एक विक्सित भारत बनाकर के साथ ले ली है हमारे करीब से गरीब की सामान ने आवज सकता है उसको पूर्ण करना है अगर 2019 से 2024 जो स्पिरीट आजादी का था वो स्पिरीट सम्रुद भारत के लिए बन जाए स्वतंत्र भारत का वो स्पिरीट सम्रुद भारत का स्पिरीट बन जाए 2024 के पहले देश को हम नहीं उचाए यो पर ले जाए बहुता है और इसलिए और इसलिए दोस्तो कि इस चुनाव को हमें नमरता से शुकार रहा है हम सरकार सरकार तो बहुमत से बनती है और जन्ता ने बना भी दिये लेकिन लोग तंत्र के संस्कार लोग तंत्र का स्पिरीट भारत के संविधान का स्पिरीट हमें इस बात के लिए जिम्मेवारी देता है कि सरकार भले बहुमत से बनती हो लेकिन बेश सरवमत से चलता है और इसलिए मैं आज सारवजनी क्रुप से कहता हूँ चुनाओं में क्या हुआ कैसे हुआ कौन बोला क्या बोला मेरे लिए वो बात बीच चुकी है हमें आगे देखना है हमें सब को साथ ले करके चलना है हमारे कोर विरोधी होंगे उनको भी साथ लेके चलना है बेश हीद के लिए चलना है और इतना बड़ा प्रचंड बहुमत के बाद भी पूरी नम्रता के साथ चलना है लोग तंत्र की मर्यादाओं के बीच चलना है सम्मिदान सम्मिदान यही हमारा सुप्रीम है उसी के चाया में उसी के हर शब्द के भाव को पकरते हुए हमें चलना है और उस काम में भारतिय जनता पार्टी का कोई कार करता भी हिंदुस्तान का हर कोई नागरिक भी उसी उमंग और उसा के साथ हमसे जुड़ेगा यह मेरा विश्वास है भाईयो बेनो देश ने हमें बहुत दिया है मैं आज इस पल देश्वासियों के सामने भी कुछ कहना चाहता हूँ मैं देश्वासियों को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि आपने इस फकीर की जोली तो भर दी मेरे प्यारे देश्वासियों आपने इस फकीर की जोली भर दी है बड़ी आज़्शा अपेक्षा के साथ भरिये मैं जानता हूँ आपकी आशा आकांच्षा आपके सपने आपके संकल्प बहुत कुछ इसके साथ जुड़ा हुआ है मैं इसकी भरी भाती इस गंवीरता को समझता हूँ लेकिन मैं देश को कहूँगा कि आपने 2014 में मुझे जादा जानते नहीं थे लेकिन आपने फरोसा किया 2019 में आपने मुझे जादा जानने के बाद उसमें और जादा थाकत करे मैं इस इसके पीछे की भावना को भली भाती समझता हूँ मैं भली भाती समझता हूँ जैसे अमीज भाव कह रहे हैं ते गए बहुत वर्षों के बाद एक चुनी हुई सरकार दूसरी बार पूर्ण पहुमत से और पहले से अधिक ताकत के साथ जीत कर गये इसका मतलब देश की जनता का कितना भरोसा है और परोसा जैसे पड़ता है जिम्मेवारी और ज़्यादा पड़ती है और इसलिए मैं देश वाचियों को कहना चाहूँगा कि आपने मिजे जो दाइत्व दिया है हमारे एंडिये के सब साथियों ने जो हमें समर्खन दिया है एंडिये के साथियों ने भी मिल करके पूरी महनत की है तब चाह करके मैं देश वाचियों से आज जरूर कहना चाहूँगा और इसे मेरा वादा मानिये मेरा संकल्प मानिये मेरा समर्पर मानिये मेरी प्रदिवत्ता मानिये लेकि मैं जरूर कहूँगा कि आपने फिर से जो मिझे काम दिया है आने वाले दिनों में भी मैं आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में बद इरादे से बद नियत से कोई काम नहीं करूंगा काम करते करते गलती हो सकती है लेकिन बद इरादे से बद नियत से मैं कोई काम नहीं करूंगा दूसरा दूसरा देश वाचिया आपने मुझे इतना बड़ा फरोसा इतनी बड़ी जिम्मेवारी दी है तब मैं देश वाचियों को फिर से कहूँगा कि मैं मेरे लिए कुछ नहीं करूँगा और तीसरी बाद मैं सार्व जनीक वरुप से कहना काऊँगा और तीसरी बाद मेरे समय का पल पल मेरे शरीर का कन कन सिर्फ और सिर्फ देश वाचियों के लिए मेरे देश वाचियों आप जब भी मेरा मुल्यांकन करें इन तीन तराजू पर जुरूर मुझे कस्ते रहना कभी कोई कमी रह जाए तो मुझे कोस्ते रहना लेकिन मैं देश वाचियों के भी स्वाचियों के भी स्वाच दिलाता हूँ कि मैं सार्वजनित रुप से जो बाते बताता हूँ उसको जीने के लिए भरपूर प्रयास करूँगा मैं आज हमारे रास्ती अध्यक्ष उनकी पूरी टीम राज्यों के अध्यक्ष राज्यों के टीम पार्टी के पन्ना प्रमुग तक के लोग कुछ लोग पन्ना प्रमुग की बड़ी मजाग उड़ाते रहते लिए पन्ना प्रमुग की ताकत क्या होती है वो आइस चुनाव में पता चल गए पन्ना प्रमुग से ले करके राज्यों ये प्रमुग तक इन लक्षावधी कायर करताओं को उनके परिशम को उनकी प्रतिवत्ता को एक बार रगय से बहुत बहुत आभिननन करता हूँ बहुत बहुत पहन्यवाद करता हूँ पहन्यवाद मैंने साथ बोलिये भारत माता की बारत माता की बारत माता की बारत माता की बंदे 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 ब